क्या आप ये जानना चाहते हो कि WhatsApp DP पे प्राइवेसी कैसे लगाएं? क्या आप ये जानना चाहते हो कि WhatsApp DP Hide Kaise Kare? क्या आप ये जानना चाहते हो कि WhatsApp DP hide for one person, या फिर क्या आप ये खोज रहे हो कि profile photo show only one person? तो अगर आप सभी के माइंड में कुछ ऐसा सवाल खटक रहा है, भटक रहा है, तो आज मैं आप सभी को इन सभी सवालों के जवाब इस वीडियो के अंदर देने वाला हूं। सो नमस्कार दोस्तों, मैं Rajaram Prasad और आप देख रहे हैं sikhe all in hindi. अगर आप सभी ने अभी तक इस वीडियो को एक लाइक नहीं किया है तो जल्दी से लाइक कर दीजिएगा। चैनल पे अगर आप सभी नए हो तो यार चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और घंटी को ऑन करना मत भूलिएगा। जैसा कि आप सभी देख पा रहे होंगे कि मेरे पास अभी दो फ़ोन हैं और इन दोनों फ़ोन के अंदर जो दोनों बंदे हैं, ये फ़ोन वाला और ये फ़ोन वाला, आपस में एक दूसरे का प्रोफाइल फ़ोटो देख पा रहे हैं। जैसा कि यहाँ पे देखिए, मैंने इसको पहले मैसेज कर लेता हूँ ताकि आप सभी ये जान सको कि ये दोनों आपस में बातें कर रहे हैं। अभी देखो, मैंने इधर से मैसेज भेजा तो इधर आ गया और इधर से मैसेज भेजा तो इधर आ गया। मतलब कि ये दोनों चैट वाले जो बंदे हैं वो आपस में एक दूसरे का प्रोफाइल फ़ोटो देख पा रहे हैं। जैसा कि अभी आप देखा कि अगर मैं इस पर क्लिक करूंगा तो देखो इसका प्रोफाइल फ़ोटो दिख गया। अगर मैं यहाँ पे बैक आकर इस पर क्लिक करूं तो इसका प्रोफाइल फ़ोटो दिख गया। मतलब कि ये दोनों आपस में एक दूसरे का प्रोफाइल फ़ोटो देख पा रहे हैं। अब आप सभी का सवाल ये है कि क्या हम किसी एक बंदे के लिए अपना प्रोफाइल फ़ोटो हाइड कर सकते हैं? जी हाँ, कर सकते हैं। और आपका साथ में एक ये भी सवाल है कि क्या हम अपना डीपी सभी लोगों से छुपा सकते हैं? तो आप ये भी कर सकते हैं। तो सबसे पहले तो हम बात करते हैं कि क्या मैं सिर्फ इस बंदे को अपना डीपी छुपा सकता हूं? तो हाँ, जैसे कि ये आपका फ़ोन है और आप चाहते हो कि ये फ़ोन वाला यानी कि मैं आपका लगाया हुआ WhatsApp DP ना देख पाऊं, तो इसके लिए आपको करना क्या होगा, यहाँ पे तीन डॉट पे क्लिक करना होगा, अपने फ़ोन में सेटिंग पे जाना होगा, अकाउंट पे जाना होगा, प्राइवेसी पे जाना होगा। जैसा कि अभी आप सभी देख पा रहे होंगे कि यहाँ पे प्रोफाइल फ़ोटो का एक ऑप्शन है, इसके अंदर मेरे जितने भी कॉन्टैक्ट हैं वो सब मेरे व्हाट्सएप के डीपी देख पाएंगे। तो अगर मैं इस पर क्लिक करूंगा तो अब व्हाट्सएप के अंदर एक नया अपडेट आ चुका है। वो अपडेट क्या है जो आप चाहते हैं, मतलब कि how to hide DP for only one person. तो आप तीसरे वाले ऑप्शन पे क्लिक करो। अब क्या करो कि उस ओनली वन पर्सन को यहाँ पे खोज लो। जैसे कि इस बंदे का जो नेम मैंने सेव करके रखा है वो पिक्सल फोर ए है, तो यहाँ पे आपको पिक्सल फोर ए ऐसा करके सर्च कर लेना होगा, ग्रीन वाले टिक के ऑप्शन पे क्लिक करना होगा और ये आपका अपडेट हो जाएगा और इसके फ़ोन से आपका डीपी गायब हो जाएगा। देखो अभी देख पा रहा था और अभी गायब हो गया। ये इसके चैट के अंदर भी जाओ तो देखो ऑनलाइन दिख रहा है लेकिन डीपी नहीं दिख रहा है। अगर आप चाहो तो इसको दिखा भी सकते हो। कैसे, तो वापस से प्रोफाइल फ़ोटो पे जाओ, यहाँ पे अब माई कॉन्टैक्ट कर दो और डन पे क्लिक कर दो, यानी कि बैक कर दो, अपडेट हो गया। ये देखो अब डीपी देख पा रहा है, इस पर क्लिक कीजिए और इसका डीपी आप देख पा रहे हैं, देखो दिख गया। अगर आपको प्राइवेसी लगाना होगा तो यही तरीका है कि आप अपने तीन डॉट पे क्लिक करो, सेटिंग पे क्लिक करो, अकाउंट पे क्लिक करो, प्राइवेसी पे क्लिक करो और यहाँ पे अगर आप WhatsApp DP के लिए लगाना चाहते हो तो यहाँ पे आपको प्रोफाइल फोटो वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है, माई कॉन्टैक्ट पे क्लिक करना है, जिसको आप नहीं दिखाना चाहते हो या फिर ओनली वन पर्सन जो है उस पर्सन का यहाँ पे आप नाम खोज लो और ग्रीन टिक वाले ऑप्शन पे क्लिक कर दो और फिर होगा क्या कि उसके फ़ोन से आपका जो डीपी होगा वो गायब हो जाएगा। आपको कुछ करने की ज़रूरत नहीं है उसके फ़ोन में, सिर्फ अपने फ़ोन में सेटिंग करना है और उसके फ़ोन से जो डीपी होगा वो आपका हट जाएगा। अब अगर आप नया डीपी भी लगाओगे फिर भी वो आपका जो डीपी होगा व्हाट्सएप का वो नहीं देख पाएगा। तो इस तरीके से आप सभी के सवालों का आंसर मैं देते रहता हूं। तो अगर आपने अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो यार जल्दी से इस वीडियो को लाइक कर दो। चैनल पे अगर आप सभी नए हो तो यार चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और घंटी को अभी तक ऑन नहीं किए हो तो यार देख के यार जल्दी से ऑन कर दो, तभी तो आगे ऐसी वीडियो आपको इन फ्यूचर मिलती रहेगी।